असलाम अलेकूम हलो दोस्तों मैं जुलेखारफाद जुलेखासकिचन.com से अगर आप मेरी चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बराबर बेल आइकन उसे भी क्लिक करें और नोटिफिकेशन पर ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मि चिकन शिजवान प्रेट पकोड़ा बहुती लजीज है कोई चटनी सॉस वास लगा के खाने की जरुवत थी क्या आज इसके अंदर चटनी वगरा सारी लगी हुई है और मैंने एक और रेसिपी इसी तरीके की बनाकर मेरे चानल पर अपलोड की है जिसका नाम है मायो चिकन ब्रेट पकोड़ा वह भी बहुती डिलिशिस है यह थोड़ी सी चटपटी है तो वह एक क्रीमी टेक्शर वाली है ट्राइ जरूर कीज़ेगा उसका रेसिपे लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर दाल देती है और खूब सारी रमजान की रेसिपी मैंने मेर नहीं स्वादश्त है तो चाड़िये शुड़ू करते हैं एक कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल गरम कीजिए हलका सही डालना जादा मत दालिएगा और जब गरम हो जाए तो इसमें दाल दीजिए डेट टीबल स्पुन लस्सन बारिक कटा हुआ और आधा या एक छोठा चैका चमच बारिक कटा हुआ अधरक ये दुनों चीजों को मिक्स कीजिए और मीडियम आज पर तकरीबन एक मिनिट तक फ्राइ कीजिए जब एक मिनिट हो जाए तो इसमें दाल दीजिए बारिक कटा हुआ पत्ता गोबी बारिक कटा हुआ गाजर और बारिक कटा हुआ स सारे तीनों चीजे सबजियां जो थी, वो मैंने 1 फोट 1 फोट कप ही ली है, मिक्स कीजिए, और मैं हलका सा तेल और ज्यादा दाल रही हूं, तम लग रहा था, चुला, मीडियम आज कर दीजिए, और ये जो सबसी है, इसे आधी या एक मिनिट तक पकाईए, मैं तकरीबन आ चीजवान सॉस, आधा या एक चुट चैका चमच, चिली सॉस, रेडवाला और एक चुट चैका चमच, विनेगर, और आधा चुट चैका चमच, सोया सॉस, क्योंकि मेरा डाक है, तो मैं आधा दाल रही हूं, अब जादा भी दाल सकते हैं, यहां पर मैंने साइट पर चिक निकाल कर इसको मैंने मैश करके इसमें डाल दिया, अब इसमें मिक्स कीजिए, मैंने चूला पर ही रखा है, मिक्स बहुत अच्छी से कर लीजिए, मैंने जो यह 500 ग्राम चिकन है न, उसे एक कप पानी में 2 टीस्पून जितना तरक लसन का पेस दाला, थोड़ा सा नम्मक अच्छी से बहुत अच्छी से बॉइल कर लिया, जब चिकन बॉइल हो गई तो फास्ट आज में सारा पानी सुखा लिया, और तकरीबन 2-3 टीस्पून जितना पानी रहने दिया, जब थंडी हो गई चिकन बंद कर दिया चूला, उसके बाद जब थंडी हो गई तो से श् आलू पूरी तरीके से मैश हो चुके है, चिकन पे आप देख सकते हैं, पूरी तरीके से मैश हो चुके है, चूला कर दीजिए बंद, आपको नम्मक कम लग रहा है तो थोड़ा दाल कर एज़स्ट कर लिजिए, और चूला बंद करने के बाद उसे साइड पर ठंडा होने प्रेने दीजिए, एक बावल के अंदर एक कब भर के बेसन दालिए, बेसन अच्छा बारिक वाला लीजिएगा, इसके साथा नम्मक दाल दीजिए, स्वाद नुसार, आदा चुट चैका चम्मच, लाल मिर्ची का पाउडर, वैसे स्पाइसी वाला दालिएगा, आदा चुट चैका चम्मच, भुना हुआ और दरदरा पीसा हुआ, साबुद धनिया, आप चाहें तो इसके भी कर सकते हैं, वन फोट चोट चैका चम्मच, बेकिंग सोड़ा, एक से तीबिल स्पून जितना तेल, दो टीबिल स्पून जितना मैं यहां दार रवे हूँ, चावल और बहुत जादा भी पतला ना हो, तो यह देखिए, बन चुका है, आप देख सकते हैं, बहुत ही गाडा भी नहीं और बहुत पतला भी नहीं है, थोड़ा सा कोथमिर दाल दीजिए, मिक्स करके इसे 10 मिनिट साइट पर रख दीजिए, अब मैं हरा दानिया दालना भूल ब्रेट जाएगा, इसके आप चाहें तो कठे निकाल सकते हैं, एजिस मैंने नहीं निकाले हैं, एक ब्रेट लीजिए, इसे इस तरीके से, जो हमने मिक्स्चर बना कर रखाए, लगाए, एक से दो टेबल स्पून चितना और स्प्रेड आउट कर दीजिए, आप चाहें तो जैसे आपने ये एक पैकेट बना लिया, जो मिक्स्चर का, अब तीसरा ब्रेट लीजिए, मेरी तरह, और इसके उपर आप लगाए शेजवान चटनी, और मैं क्या कर रहे हूं, शेजवान चटनी के साथ साथ है न, थोड़ा सा टमाटर सॉस भी लगा रहे हूं, बहुत ज करकर ये जो हमारा पार्सल बनकर रेडी है, उसके ओपर दाग दीजिए, इस तरीके से आप देख सकते हैं, ऐसा, और ये बन गया हमारा तीन का एक पैकेट, अब ये में साइट पर रख रहे हूं, अब मैं आपको दूसरा तरीका ये दिखा रहे हूं, सबसे पहले फिड़ और तीसरा ब्रेड लीजिए, और उस पर मैं क्या कर रहे हूं, सरिफ टमाटर सॉस है न, वो लगा कर उससे ढख रहे हूं, यहां आप देख सकते हो, मैंने एक पे सिर्फ टमाटर सॉस लगाया, तीन वाले सेक्शन में, और एक पे शिजवान चटनी और टमाटर सॉस लगा तो देखा, आपने मैंने दो-तीन तरीके बताए हैं, आप इन में से चाहें किसी भी तरीके से बनाएं, सारे ही अच्छे बनते हैं, तेल को फास्ट आज पर गरम करने रख दीजिए, कडाए में जब अच्छा गरम हो जाए, तो मीडियम आज कर दीजिए, यह जो हमने दस म ब्राइक लीजिए यह वाला और ब्रेड का डबल वाला में ले रही हूं और इसे उलट पलट कीजिए, साइट बाइज पर भी लगने चाहिए, हमारे यह जो बैटर है वो और बिसमिल्लाय राह्माने रेम बोल कर यह जो तेल है, गरम तेल इसमें डाल दें, कुछ सेकेंड के लिए इसे रहने दे दे उसी तेल के अंदर? मीडियम पर delayed यह तो शेकेंड हो जाए तो उलट-पलट करते जाए, और मीडियं आज पर इसे fry करें आपने तब तक फ्राय करना है जब तक यह light golden brown नहीं हो जाते हैं जिब light golden brown होंगे तो अपने आप crispy हो जाएंगी क्योंकि अंदर से तो कुछ पकाने की जरूरत ही हमें अंदर से तो सारी चीजे पके हुए हैं कुछ देर बात जब light golden brown हो जाते हैं चारो और से तो इन्हें निक अच्छा अगर आप काफी टाइम से एक्सपीरियंस नहीं हो पकाने में तो यह थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा आपको पूरा इतना बड़ा पैकेट लोटना वह आटे के अंदर और उसके बाद इसे गरम तेल में दालना क्योंकि वह सौगी हो जाएगा तो आप क्या की जिए जब आप इसका स्क्वेर बना लेते है ना जब हम चटनी वगर लगा लेते है ना तो उसे आप क्या कीजिए उसी समय जैसा हम सैंविच के लिए काट लेते है ना यह देखिए इस तरीके से आप बीच में से काट लिए तो इसके दो हिससे हो जाएगे तो वो जादा रहेगा आपके लिए बनाने के लिए अब इसे बैटर में अच्छे से उलट पलट करके लोटी ए साइज एज़ वेज़ पे लगाईए सारे अच्छे से और इसे भी पिसमिला रखाने रिंग बोलकर इसे डाल दीजिए पकोड़े को तो यह आप ज्यादा बहतर तरीके से मैन कर बना सकते हैं अगर बेसिन का बैठर कम पड़ जाए तो आदा कॉंटिटी का फिर से बना कर बाकी के बच्चे हुए फ्राय कर लें तो यह देखिए बढ़िया से सारे मज़ेदार से बन चुके हैं लास्ट अब बाकी है जो स्क्वेर वाले थे इसे बीच में से काट लें यह द्रायंगल बन जाएंगे अब गर्मा गरम यह चिकन शेजवान ब्रेट पकोड़े को सब करें वैसे चटनी अंदर दाली हुए तो चटनी अलग से सब करने की जरूरत नहीं है तो यह थी आज की रसिपी अगर आप मेरी यह रसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंस सेक्श